Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि JEE मेन का फर्स्ट डे का paper का difficulty level कैसा था और क्या nta द्वारा जारी SOP follow हुई है या नहीं हुई। साथ में ये भी चर्चा करेंगे कि neet 2020 के paper का difficulty level कैसा रहेगा। तो दोस्तों, कल का जो JEE मेन का एग्जाम हुआ था वो बी आर आर्किटेक्चर और बी प्लानिंग का एग्जाम था और जो उसके क्वेश्चन पेपर का difficulty level था वो मॉडरेट था। यानी कि फर्स्ट शिफ्ट की बात करें तो इसमें मैथमेटिक्स का पार्ट था वो थोड़ा सा difficulty level था उसका। सेकंड शिफ्ट की बात करें तो वो भी मॉडरेट था। अगर हम दोनों ओवरऑल paper की बात करें तो ये ओवरऑल मॉडरेट रहा था और जो जनवरी सेशन का एग्जाम रहा था उससे थोड़ा सा ये इजी था। तो अगर हम बात करें पूरे paper की तो ये न तो इजी था और न ही डिफिकल्ट था। वैसे 1 से 6 सितंबर तक का ओवरऑल क्या रहेगा इसका एनालिसिस हम बाद में करेंगे। अभी तक यही है कि ये paper मॉडरेट रहा है। अभी neet 2020 के क्वेश्चन पेपर के difficulty level की बात करें तो ये भी इजी टू मॉडरेट रहने की संभावना है। काफ़ी सारे स्टूडेंट परेशान थे कि ये काफ़ी डिफिकल्ट हो सकता है, तो मैं आपको बता देता हूं कि paper इजी टू मॉडरेट रहने की संभावना है। अगर by the way paper moderate रहता है तो वो सभी के लिए ही रहेगा, कट ऑफ सभी के लिए ही जाएगी। अगर हाई जाती है तो सभी के लिए जाएगी, लो जाती है तो सभी के लिए जाएगी। तो इस कारण निश्चिंत होकर स्टडी करें। लेकिन अभी तक के संकेत यही मिल रहे हैं कि paper इजी टू मॉडरेट रहने की पॉसिबिलिटी है। अब हम बात करेंगे कि एग्जाम के दौरान SOP follow हुई है या नहीं हुई। तो दोस्तों, इसके बारे में मिला-जुला रिस्पॉन्स मिला है। किसी किसी सेंटर पर स्टूडेंट को प्रॉब्लम आई है, मगर ज़्यादातर सेंटर पर SOP follow हुई है। ओवरऑल की बात करें तो एग्जाम का पहला दिन ठीक ही रहा है। हालांकि फर्स्ट डे बी आर्किटेक्चर और बी प्लानिंग paper में टोटल 30,000 के नियर बाई स्टूडेंट बैठे थे। तो इसमें हम बाद में देखते हैं कि ये SOP कहाँ तक follo होती है। तो दोस्तों, वीडियो के अंत में आपका ज़्यादा समय न लेते हुए यही कहना चाहूँगा कि किसी प्रकार की टेंशन न लेते हुए आप स्टडी पर ध्यान दें, समय आपके फेवर में रहेगा। जो होता है वो अच्छे के लिए ही होता है, आपके लिए भी अच्छे के लिए ही होगा। तो दोस्तों, मैं वीडियो को यहीं समाप्त करते हुए आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।